हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला इंपॉर्टेंट वीडियो, इसको मिस मत करना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। And FREE Stock Market Classes इस चैनल पे भी दोस्तों एक गजब का वीडियो आ चुका है। आपको पता ही है Stock Market में अलग-अलग टाइप के स्कैम चलते हैं, तो इन दो स्कैम से आप लोगों ने यहाँ पे बचना है, वरना आपका भी पैसा यहाँ पे डूब सकता है। इस वीडियो का लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे दिया है, आप चाहो तो इसको बाद में कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट हम कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों अगेन बात होने वाली है येस बैंक से related. No doubt Yes Bank जब भी चलता है, जब भी गिरता है, तो बहुत कुछ चीज़ें हम लोग को सीखने को यहाँ पे मिल जाती है। मैंने मल्टीपल टाइम्स जो जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है जो इस चैनल को देखते हैं उनको मैंने ये चीज़ हमेशा सिखाई है कि इवन दो अगर वो देखिए, अगर आपके पोर्टफोलियो में अगर वो स्टॉक रहेगा तो फिर आप उस वीडियो में तो इंटरेस्टेड रहोगे ही रहोगे कि क्या चल रहा है करके। बट इवन दो अगर वो स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में नहीं है, फिर भी अगर आप उसको जानने की कोशिश करोगे तो फिर मत-, मतलब आप एक्चुअल में Stock Market में अपनी जर्नी में मतलब आगे बढ़ सकते हो। जैसे कि मैंने आप लोगों को मल्टीपल टाइम्स एग्जांपल में भी बताया है कि कैसे अलग-अलग कंपनीज के न्यूज़ हम लोगों को बाकी कौन से अच्छे शेयर्स है उससे रिलेटेड हम लोग को गाइड करते हैं, या फिर कौन से स्टॉक में जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। तो इससे रिलेटेड जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि अगर आपके पास येस बैंक नहीं भी होगा फिर भी इन सारी चीज़ों का डेटा आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सो दोस्तों येस बैंक की अगर हम लोग बात करें तो आज के दिन हम लोग देख सकते हैं ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिले, कितना 8% के आसपास की गिरावट यूजुअली एक्सपेक्टेड था, क्योंकि इसके कुछ पहले दिनों की अगर हम लोग रफ्तार को देखें, जैसे कि 5 दिन की बात करें कमाल की रफ्तार 26% की तेजी, एक महीने की बात करें तो लगभग लगभग नियर बाय 29%। नो डाउट ये कोई एक महीने का पूरा डेटा नहीं है, जस्ट कुछ 3-4 दिन पहले ही जो येस बैंक ने कमाल की तेजी दिखाई है उसी का नतीजा है। टोटल 6 महीने की बात करें तो 72% का रिटर्न्स देखने को आप पे मिल रहा है। सो जब स्टॉक इतना रॉकेट की तरह भागेगा तो नो डाउट उसमें गिरावट भी जो होगी वो यूजुअली जो स्टॉक जितना शॉर्ट टर्म में रॉकेट की तरह ऊपर जाता है वो नीचे आने के लिए भी उतना ही टाइम लेता है। तो ये डेटा तो हम लोग को देखने को मिल रहा है। आज के दिन 8% की जबरदस्त गिरावट येस बैंक में देखने को यहाँ पे मिली है। थोड़ा सा बीच में सुधरा था, जैसे कि गिरावट आपने देखी होगी थोड़ा बहुत यहाँ पे, एंड उसके बाद वापस हम लोग को जो क्लोजिंग हुई है वो गिरावट की ओर ही बढ़ते हुए देखने को मिली है। तो इसके चलते अभी बहुत सारे डाउट्स आपके दिमाग में यहाँ पे आते रहेंगे। सबसे पहला डाउट तो यही आएगा, क्या हम लोगों ने क्या एग्जिट करना चाहिए सर, ये पूछा जा रहा है। स-, उसी के साथ साथ एक और बड़ा डाउट पूछा जा रहा है कि गिरावट के पीछे की वजह क्या है। तो चलिए उसकी के ऊपर अभी हम लोग जंप यहाँ पे कर लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग हेडलाइंस पढ़े कि येस बैंक का शेयर आज के दिन हम लोग को क्यों गिरते हुए देखने को मिल रहा है, तो इसके पीछे के रीजन है, जैसे कि अगर देखा गया तो मतलब अभी स्टॉक बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पे चला था। एंड अगर जिस तरीके का उसका फंडामेंटल्स है उसके हिसाब से आपको पता ही है कि वो तेज़ी टिकना थोड़ा मुश्किल यहाँ पे रहता है। एंड फटाफट अभी देखा गया तो अगर मैं थोड़ा पीछे जाना चाहूँगा, पाँच दिन में ही 25-26% के रिटर्न्स मिला एंड वो भी पॉइंट टू बी नोटेड इतने टॉप लेवल से 7-8% गिरने के बाद। तो ऑब्वियसली इतने शॉर्ट टर्म में इतना बड़ा रिटर्न मिलता है तो यूजुअली प्रॉफिट बुकिंग हम लोग को होती हुई देखने को मिल जाती है। एंड वही चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो नो डाउट अभी जब भी इस प्रकार की किसी भी स्टॉक में तेज़ी देखने को मिल जाती है तो अलग-अलग यहाँ पे, अ, इंटरव्यूज़ देखने को मिल जाते हैं, अलग-अलग एक्सपर्ट्स एनालिस्ट को पूछा जाता है एंड उनके जो भी स्टेटमेंट रहते हैं उनको कोट किया जाता है रिपोर्ट के जरिए। एंड ऐसा ही रिपोर्ट हम लोग को फिलहाल देखने को मिला है। अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो, बिलीव मी, उस रिपोर्ट में जो भी लिखा हुआ है वो आप लोगों को ऑलरेडी पता है, कुछ नई बात नहीं है। बट डेफिनेटली ये रिपोर्ट अभी हम लोग को पब्लिकली जाते हुए देखने को मिली है, तो इसके चलते क्या हो जाता है कि लोग सोचते हैं अरे बात तो सही है तो प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं, वैसे तो पैसा तो बन चुका है तो चलिए प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं। तो इसलिए ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। तो चलिए उस रिपोर्ट में क्या पॉइंट्स रखे हैं वही मैं आपके सामने रखना चाहूँगा, जो कि जस्ट अगर आप एक SMKC चैनल के सब्सक्राइबर हो तो फिर लिटरली आप लोगों के लिए ये सारी चीज़ें ऑलरेडी पुरानी हो चुकी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये देखिए एनालिस्ट फंड मैनेजर्स जो रहते हैं, अ, उन, उनको पूछा गया तो उन्होंने एडवाइस दिया है इन्वेस्टर्स को कि थोड़ा सा अलर्ट रहिए। देखिए मैं अगेन कहना चाहूँगा, शेयर पैसा आपका है, शेयर में खरीदना है नहीं खरीदना है, खरीदे हुए शेयर को होल्ड करना है या फिर एवरेज करना है, डिसीजन भी आपका ही होना चाहिए। हम किसी की भी बातों को सुनकर आप खुद का डिसीजन यहाँ पे बना नहीं सकते। तो इसीलिए बट उन्होंने अपनी राय दी है। क्या राय दी है कि येस बैंक के इन्वेस्टर ने थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। इसके पीछे का रीज़न उन्होंने बताया है कि upcoming expiry of locking of 75% of shares that will likely flood the counter with supply and most of the positives already being priced in. So ये चीज़ अगर देखा गया तो ऑलरेडी आप लोगों को पता ही है, मैंने मल्टीपल टाइम्स इसके ऊपर तो मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है। ये सबसे गोल्डन पॉइंट है येस बैंक से रिलेटेड। कौन सा? कि येस बैंक में जो शेयर होल्डिंग, मतलब येस बैंक जब डूब रहा था, पाँच रुपये पे आया था, तो उसको बचाने के लिए बाकी बैंक्स ने पैसा लगाया था एंड लगभग 75% शेयर्स उनके लॉकिंग के अंदर है। कुछ शेयर होल्डर पुराने हैं जिन्होंने 200 पे खरीदा होगा, किसी ने 300 में खरीदा होगा, किसी ने 100 में खरीदा होगा, उनका भी 3 साल के लिए स्टॉक क्या हो गया था, लॉकिंग हुआ था। तो आपको भी पता है कि मार्च, आने वाले मार्च में ही वो लॉकिंग यहाँ पे खत्म यहाँ पे होने वाला है, एक्सपायर होने वाला है। नीचे वही सारी चीज़ें लिखी हुई है कि मार्च 23 में वो डेटा हम लोग को एक्सपायर होते हुए देखने को मिलेगा एंड उसके चलते हम लोग को सुपर ड्रामा यहाँ पे ज़रूर देखने को यहाँ पे मिलेगा। एंड इसी के चलते दोस्तों यहाँ पे हम लोग को थोड़ा सा येस बैंक में अनबन देखने को यहाँ पे मिल रही है, क्योंकि अगर देखा गया 75% हम, मतलब जो परसेंटेज आप देखोगे कि कितना बड़ा शेयर का परसेंटेज लॉकिंग के अंडर है, राइट। एंड अगर हम लोग यहाँ पे मतलब आप मान के चलिए, देखिए 75 के 75 कोई एग्जिट नहीं करने वाला, नो डाउट, बट अगर मान के चलिए अगर 10% भी अगर किसी ने मन बना लिया है कि बस हमारा लॉकिंग खत्म होने तो हम तो निकल रहे हैं, राइट, तो फिर डेफिनेटली आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना बड़ा भूचाल इसमें आ सकता है। नो डाउट ये सारी भूचाल वाचाल वाली जो बातें मैं बोल रहा हूँ वो आम लोगों को मार्च के बाद ही मतलब अप्रैल में देखने को मिलेगी, तो इसीलिए ये बातें बार-बार यहाँ पे बताई जा रही। तो अगर आप येस बैंक में निवेश करने जा रहे हो ना, आप चाहो तो जा सकते हो, आपकी मर्जी, बट इस पॉइंट को अपने दिमाग में रख कर जाना, ये मैं बार-बार आप लोगों को मेंशन करने की कोशिश यहाँ पे कर रहा हूँ। और इसी से रिलेटेड दोस्तों हम लोगों ने लाइव डेमोज भी देखे। डेमोज देखे मतलब अभी आप लोगों ने देखा होगा कि ऐसे बहुत सारे कंपनीज जिन्होंने डेब्यू किया था, मतलब आईपीओ वाले स्टॉक्स, अगर आपने देखा होगा कि वहाँ पे जो इन्वेस्टर है क्या कर रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं। क्यों सफ़र कर रहे हैं? क्योंकि जितने भी जो प्री आईपीओ इन्वेस्टर थे या फिर आप कह सकते हैं एंकर इन्वेस्टर थे, जैसे उनका एक्सपायरी खत्म हो रहा है, लॉकिंग पीरियड का जो टाइमिंग रहता है वो खत्म हो रहा है, वो क्या कर रहे हैं, अपने शेयर्स को बेच रहे हैं, चाहे फिर वो पेटीएम हो, चाहे फिर वो नाइका हो, चाहे फिर वो कार ट्रेड हो, या फिर पीबी फिनटेक हो, या फिर जोमेटो हो, जितने भी हम लोग को स्टॉक देखने को मिले थे लॉकिंग के बाद बड़ी सेल ऑफ हम लोग को देखने को मिली है। एंड उसके बाद स्टॉक्स की हालत क्या है ये आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा। तो ये भी इस, इस स्टॉक के लिए, येस बैंक के लिए एक खतरे के घंटे, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया 75% बहुत बड़ा अमाउंट, मतलब आप बोल सकते फिगर है जो कि लॉकिंग के अंडर है। एंड इसी चीज़ को मैं बार बार रिपीट करूंगा क्योंकि यही सबसे पहला पड़ाव जो हम लोग बोलते हैं ना, यही रहने वाला है। जो ये अभी मार्च के बाद जो नेक्स्ट एक साल रहेगा येस बैंक के लिए बहुत चैलेंजिंग रहने वाला है, क्योंकि अभी सब कुछ जो इसके ऊपर मतलब जो रिस्ट्रिक्शन थे, पाबंदी थी, वो सब कुछ हट जाएंगी। आपके पास अगर शेयर्स रहेंगे पुराने वाले आप बेच सकते हो, राइट। जो भी आपको सपोर्ट मिल रहा था, लिक्विडिटी प्रोवाइड कर रही थी, वो भी हट जाएगा। एआरसी से रिलेटेड सारी चीज़ें हो जाएगी। तो खुद को यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, कंपनी को खुद के पैर के ऊपर खड़ा करके आगे यहाँ पे चलना पड़ेगा। एंड उस वक्त देखना पड़ेगा कि येस बैंक कितना अच्छा परफॉर्मेंस देता है भी या नहीं, राइट। मैं अगेन कहना चाहूँगा, मैं कोई येस बैंक के विरोध में नहीं हूँ, मैं एक ही चीज़ के विरोध में हूँ, जिस टाइप से आप शेयर्स को खरीदते हो। टाइप से मतलब स्टॉक भागा तो चलिए खरीद लो, ये, ये रीज़न नहीं होता है। स्टॉक गिर गया तो चलिए बेच दो, क्या सर हम लोग एग्जिट करें, ऐसा करोगे तो कुछ नहीं, कल अगर वा-, वापस भागेगा आप क्या बोलोगे, अरे सर ये तो भाग गया, मैंने एग्जिट कर लिया। तो ऐसा नहीं, आप हड़बड़ाहट इसीलिए आप में मच रही है क्योंकि मैंने आप लोगों को कल भी गोल्डन रूल बताया था कि अगर आप स्टॉक्स को वर्स्ट सिनेरियो में अगर होल्ड करने की क्षमता रखते हो तो डेफिनेटली आप बड़ी पारी खेल लोगे। वर्स्ट सिनेरियो में मतलब क्या कि आपको पता होगा कि वो कंपनी अगर कभी ना कभी ज़बरदस्त गिरेगी तो क्या आप उसको वापस एवरेज करने के लिए रेडी हो। एंड ये तभी पॉसिबल है जब आप कंपनी के बिजनेस को बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे तो। एंड ये रोज़ मैं यही चीज़ें बोलूँगा क्योंकि इसके अलावा बाहर मतलब बोलते हैं ना, अननेसेसरली चीज़ों को कवर करने का कोई मकसद है ही नहीं। अगर ये चीज़ आपको पता चल गई तो डेफिनेटली आप किसी भी स्टॉक्स को अच्छी तरीके से समझ सकते हो। जैसे मैं मल्टीपल टाइम्स बोलता हूँ कि मुझे अच्छे अच्छे स्टॉक्स जो लगते हैं, मैं चाहता हूँ कि वो जोरदार गिरे, जैसे कि पॉलीकैब इंडिया जैसा स्टॉक गिरना चाहिए, 50% गिर जाए, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि वो गिरे। क्यों? क्योंकि उसका बिजनेस कमाल का है। मैं चाहता हूँ वरुण बेवरेजेस जैसी कंपनी गिर जाए, 60% गिर जाए, मजा आ जाएगा।
मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे डीमार्ट जैसी कंपनी और गिर जाए, मज़ा आ जाएगा। ये ये बोलने का कॉन्फिडेंस क्यों है? क्योंकि उसके बिजनेस में वो दम मुझे नज़र आता है। अभी मैं सही जाऊँगा नहीं जाऊँगा ये तो वक्त ही बताएगा, बट ये मतलब बोलते हैं ना, ये बोलने की हिम्मत आप में होनी चाहिए कि हाँ ये स्टॉक पचास परसेंट गिर जाए तो मैं उसको नीचे से खरीदूंगा, ये हिम्मत होनी चाहिए। एंड ये तभी हिम्मत आ सकती है दोस्तों जब आप उस कंपनी को बहुत डिटेल से समझते हो एंड आप देखते हो उसको आने वाले पाँच से दस साल में वो कंपनी कहाँ पे स्टैंड करेगी। सिर्फ तेज़ी देख लिया, गिरावट देख ली, एंट्री कर ली, एग्जिट कर ली, इससे मार्केट में आप लंबी पारी नहीं खेल पाओगे, आप फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, एक टाइम के बाद आप छोड़ दोगे, इनिशियल स्टेज में रख लोगे, बट बाद में आप बोर हो जाओगे कि चल क्या रहा है करके। तो दोस्तों ये सारा नॉलेज आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। मैं बिलीव मी दोस्तों, ये सारी चीज़ें आपको बताने के लिए मार्केट में इसके पैसे लिए जाते हैं। एक्सपीरियंस होता है ना लोगों का, दस दस हज़ार बीस बीस हज़ार ऐसी चीज़ों को चार्ज किया जाता है। वही मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे बता रहा हूँ। एंड जाते आते मैं आप लोगों को एक और ऐसी मतलब उड़ती उड़ती खबर बताना चाहूँगा। नो डाउट वो खबर नेगेटिव है, नेगेटिव मतलब देखा गया तो हम नकार नहीं सकते जिन्होंने भी ये पॉइंट सामने रखा हुआ है, नाम तो हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो क्या बोला गया है कि देखिए लॉकिंग की अगर हम लोग बात करें तो इस लॉकिंग के अंडर जो रिटेल इन्वेस्टर है वो तो छोड़ दीजिए, कुछ बड़े बड़े प्लेयर्स हैं एंड वो बड़े प्लेयर्स क्या चाहते हैं, ऑब्वियसली एग्जिट चाहते हैं एंड एग्जिट करने के लिए वो थोड़ी ना छोटे प्राइस के ऊपर एग्जिट करना पसंद करेंगे। जब येस बैंक का अगर हम लोग बात करें, इसके पहले जो फंड रेजिंग भी यहाँ पे हुआ था, एफपीओ भी यहाँ पे आया था, सो अगर किसी ने भी माल खरीदा होगा, हर कोई चाहता है कि वो हायर लेवल पे हो एंड अगर वो हायर लेवल पे अगर होगा तभी तो जाके ये लॉकिंग उनका खत्म होगा, तो वो हायर लेवल पे प्रॉफिट बुक कर लेंगे एंड एग्जिट कर लेंगे। तो इसीलिए ये भी बोला जा रहा है कि शायद से बिफोर लॉकिंग यहाँ पे मतलब मार्च के पहले भी इसको बहुत अच्छी तरीके से ऊपर लेकर यहाँ पे जा सकते हैं। एंड एक बार लॉकिंग खत्म हो गया तो फिर क्या हो जाएगा कि मान लीजिए अगर ये चालीस तक चला गया तो लॉकिंग वालों के पास तो सीधा सीधा ऑप्शन है कि चलो चालीस में मिल रहा है, फटाफट प्रॉफिट बुकिंग करो और निकल लो करके। बट अगर ये लॉकिंग से पहले ही अगर मान लीजिए स्टॉक दस पंद्रह रुपये पे है तो डेफिनेटली लॉकिंग वाले सोच सकते हैं करके। तो इसलिए ये भी बोला जा रहा है कि लॉकिंग के पहले स्टॉक को भगाया जा रहा है ताकि जो लॉकिंग वाले जो लोग हैं, जो बड़े प्लेयर्स हैं, वो उसको आसानी से एग्जिट करके एक बार निकल जाए करके एंड बाद में सिर्फ इसमें रिटेल इन्वेस्टर ही रह जाएंगे। तो ये भी एक पॉइंट बोला जा रहा है, देखा गया तो इस पॉइंट को भी हम लोग नकार नहीं सकते। तो इसलिए मैंने आप लोगों को बोला है कि सब कुछ ये जो येस बैंक से रिलेटेड जो चीज़ें हैं ना, वो लॉकिंग के ऊपर ही यहाँ पे डिपेंड है ये सारा मतलब। एंड हमारे हाथ में भी कुछ नहीं है ना, हमें क्या पता सामने वाला कोई पर्सन होगा, मतलब बड़ी एंटिटी होगी, इंस्टीट्यूशन होगा, उसके पास मान लीजिए दस लाख शेयर्स है, बेच दिया उसने, हम अटक जाएंगे। तो यही सबसे बड़ा फियर है येस बैंक में जाने से पहले विचार कर लेना, राइट। एंड जैसे मैंने आप लोगों को कहा, मैं खुद येस बैंक को ट्रैक कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे येस बैंक स्टेबल हो जाए, बट ये सारी चीज़ें कंप्लीट होनी चाहिए, उसके बाद हम लोग आराम से विचार करेंगे। अभी ये मतलब बोलते हैं ना, ये हड़बड़ाहट है और कल ये स्टॉक मतलब बोलते हैं ना बाईस का दो रुपये हो जाए या फिर दो मतलब बाईस का दो सौ बाईस हो जाए, मैं मेरे डिसीजंस को मॉडिफाई नहीं करता हूँ। मैं मॉडिफाई मतलब चेंज कब करूँगा, जब कंपनी के बिजनेस में मुझे स्ट्रेंथ नजर आएगी कि हाँ बॉस, कि ये कंपनी का रिजल्ट नज़र आ रहा है बॉस, कि एनपीपी कंपनी के अच्छे खासे यहाँ पे परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं, एनपीए एक्चुअल में नीचे आ रहे हैं, प्रोविजन एक्चुअल में कम हो रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही है, कंसिस्टेंसी दिखा रही है, मैं उसको हायर लेवल पे खरीदने के लिए भी रेडी हूँ, राइट। अगर, अगर कंपनी वाकई में अच्छी होती है ना तो वो सौ रुपये से रहेगी ना तो वो हज़ार जाने का भी दम कम रखती है। एंड अगर कंपनी में दम नहीं रहेगा ना वो सौ रुपये से वापस दस रुपये भी आती है। ऐसी मल्टीपल टाइम हम लोगों ने चीज़ों को देखा है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो पार्टी बार बार बदलनी नहीं होती है, कल ये किधर भी ऊपर जाए या नीचे जाए, मेरा डिसीजन तो पहले से ही फिक्स हो चुका है। एंड ये मल्टीपल टाइम्स मैंने आप लोगों को वीडियोस में भी यहाँ पे बताया कि जब येस बैंक के लॉकिंग खत्म होगा उसके बाद रिजल्ट्स देखेंगे, रिजल्ट्स में कंसिस्टेंसी देखेंगे एंड उसके बाद आराम से डिसीजन ले लेंगे। उसके पहले जो भी यहाँ पे चलता रहेगा वो हम लोग यहाँ पे एंजॉय करेंगे, स्टडी करने की कोशिश करेंगे। सो आशा करता हूँ जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सारे मैंने आप लोगों के सामने एक्सप्लेनेशन के साथ यहाँ पे सामने रख दिए हैं। तो आपको वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।